हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर है फिर से आपके लिए एक नया यूज़फुल और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तो अगर आपको हमारे ये छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स के वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं वो बहुत ही ज़्यादा आप सभी के लिए यूज़फुल है। कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स हैं जिसको आप डेली बेस पे अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, आपका समय और पैसा दोनों ही बचेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली जो हमारी ट्रिक है वो है पानी को लेके, क्योंकि सब लोग कहते हैं कि जो तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी होता है वो सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लेकिन तांबे का जो बर्तन आता है वो बहुत ज़्यादा महंगा आता है और उसको ख़रीदना हर किसी के बस की बात नहीं होती है। तो आज हम आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेके आए हैं। तो आपको लेना है एक एक बर्तन में पानी, स्टील का या कोई स्टील के बर्तन में ही आपको लेना है और आपको लेना है एक पूजा वाला लोटा। पूजा वाला लोटा तो तांबे का होता ही है, छोटा या बड़ा कोई सा भी आप ले सकते हैं। और आपको क्या करना है, इस लोटे को इस पानी में आपको डालना है और ये पानी पीने वाला ही होना चाहिए और इसको आप ढक के रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। तो जो भी तांबे के जो, जो भी गुण है वो इस पानी में आ जाएंगे और आप इस पानी को पिएंगे तो आपको वैसा ही बेनिफिट मिलेगा जो कि तांबे के बर्तन में रखे हुए पानी से आपको मिलता है। तो आशा है आपको ये हमारी छोटी सी ट्रिक ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो है कप को लेके। जब हम मार्केट से नए कप लेके आते हैं तो क्या होता है कि इसके जो कई बार ऐसा होता है इसकी डंडी जो है वो निकल जाती है, चटक जाते हैं, यानी कि बहुत जल्दी ये जो कप है वो ख़राब होने लगते हैं। इसका एक कारण होता है कि इसमें जब ये कप बनाए जाते हैं तो इसमें एयर आ जाती है, उसकी वजह से ये चटक जाते हैं। तो इस कमी को दूर करने के लिए आपको क्या करना है, एक बर्तन में पानी लेना है, नॉर्मल पानी है, और उस पानी में इसको डुबा के आप रात भर ऐसे ही छोड़ दें। तो इसकी जो एयर होगी वो निकल जाएगी और आपके जो कप है वो मजबूत हो जाएंगे। उसके बाद आप इसको डेली बेस पे यूज़ कर सकते हैं। और पानी इतना होना चाहिए कि जो कप है वो इसमें पूरे अच्छे से डूबे रहें। तो इस तरह से करने से आपके जो कप है वो काफ़ी मजबूत हो जाएंगे और ये ना तो चटकेंगे और ना ही इनकी जो डंडी है वो निकलेगी। तो इससे आपके काफ़ी सारे पैसे की बचत होगी और आशा है आपको ये टिप जो है वो भी हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे।
अगली जो ट्रिक है वो है इस तरह के बर्तन को लेके। जब भी हम मार्केट से बर्तन लेके आते हैं तो हम छोटे बड़े या कैसे भी लेके आ जाते हैं और फिर उसके बाद इसको हमें kitchen के रैक में रखने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो आप जब भी इस तरह की भगोनी लेके आएँ या बर्तन कोई भी लेके आएँ या डलिया है तो आपको अलग अलग साइज़ के लेने हैं ताकि आप इसको एक के अंदर एक इस तरह से जमा के अच्छे से रख दें। तो ऐसा करने से आपका जो स्पेस है वो भी कम लगेगा और आपके बर्तन जो हैं वो अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेंगे और इस तरह से आप इसको रैक में जमा सकती हैं। तो आशा है आपको ये जो ट्रिक है वो भी हमारी ज़रूर पसंद आएगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो ट्रिक है वो है, आजकल जो मौसम है वो काफ़ी ऐसा हो रहा है कि हवा की वजह से हमारे हाथ पैर होंठ वगैरह है, फेस है, बहुत ज़्यादा फटने लगा है। तो आज आपको हम लिप बाम घर में ही बनाना बताएंगे। तो इसके लिए हमने गुलाब की पंखुड़ियाँ ली हैं, उसको पानी से वॉश कर लिया है और इस पानी में डाल कर इसको हम अच्छे से पकाएंगे जब तक ये पानी आधा ना रह जाए। अब ये गुलाब की पंखुड़ियाँ, इसका जो पूरा रस है, पूरा जो कलर है वो इस पानी में आ गया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे और छान लेंगे। अब हमें लेना है थोड़ा सा नारियल का तेल, थोड़ी सी वैसलीन, एक विटामिन ई का कैप्सूल और थोड़ा सा आप चाहें तो फूड कलर ले सकती हैं और या तो लिपस्टिक का छोटा सा एक टुकड़ा कलर के लिए लेना है। तो यहाँ पे इस पानी को हमने थोड़ा सा ही लिया है, बिल्कुल ज़रा से पानी में बन जाता है, ज़्यादा आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। और आप चाहें तो वैसलीन और नारियल के तेल को डबल बॉयलर से गर्म कर सकती हैं। मैंने इसमें ही डाल के गर्म कर लिया है, इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसको वैसलीन इस पानी में हमने डाल दी है और नारियल का तेल थोड़ा सा इसमें हमने डाल दिया है। और ये लिप बाम इतना बढ़िया बन के रेडी होता है कि इसको आप जब भी अपने लिप्स पे, अपने फेस पे लगाएंगी तो आपका जो फेस है, जो आपके होंठ हैं वो एकदम से सॉफ्ट हो जाएंगे, फटेंगे नहीं। और इसमें आप देख सकते हैं कोई भी हमारा खर्चा बिल्कुल भी नहीं हुआ है और बढ़िया हम घर में अच्छे तरीके से इसको हम बना सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा गैस पे हमें बस हल्का सा इतना गर्म करना है कि ये जो है वो दोनों चीज़ें पिघल जाएं, क्योंकि ये दोनों ही जमी जमी हुई हैं, वैसलीन और नारियल का तेल। तो इसको बस हमें हल्का सा पिघलाना है। तो गैस को धीमा रख के इसको बस ज़रा सा हमें पिघला लेना है ताकि जो तीनों चीज़ें हैं वो अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएं। और अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में वैसलीन और नारियल का तेल ले सकते हैं। और बस ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको नीचे उतार के इसमें हम डाल लेंगे एक विटामिन ई का कैप्सूल। आप चाहें अगर ज़्यादा बना रही हैं तो दो से तीन भी इसमें डाल सकते हैं। और डालने के बाद थोड़ा सा इसमें हमने फूड कलर ऐड किया है।
और इसको अच्छे से करके मिक्स करके और हम इसको जमने के लिए रख देंगे। तो बढ़िया सा ये लिप बाम हमारा घर पे ही रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे इसमें थोड़ा सा हमने पिन से छेद करके और ये इसका जो अंदर का जो है वो इसमें हम डाल देंगे। जो विटामिन ई का कैप्सूल है वो हमारी स्किन के लिए, होंठ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता ही है, तो आप सबको मालूम होगा। और ज़रा सा इसमें हमने फूड कलर थोड़ा सा ऐड कर दिया है कलर के लिए। और ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर इसका आया है। और एक छोटी सी हमने डिब्बी ली है और इसमें हमने डाल दिया है। तो ये वैसलीन और नारियल का तेल जो है वो जम जाएगा तो हमारा लिप बाम बढ़िया सा बन के रेडी हो जाएगा। तो घर पे ही आप इसको तैयार कर सकती हैं। तो ये एक बिंदी की डिब्बी खाली पड़ी थी, उसमें मैंने इस मटेरियल को डाल दिया है। तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों से आप अपने घर में ही काफ़ी सारी चीज़ें बना सकते हैं और आपको बाज़ार से लाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। वैसलीन और नारियल का तेल ज़रा सा ही इसमें लगा है और गुलाब की पंखुड़ियाँ तो हर घर में मिल ही जाती हैं। फूड कलर भी होता है, फूड कलर नहीं हो तो ये कोई आपके पास पुरानी लिपस्टिक पड़ी हो तो वो भी आप इसमें पिघला के इसमें ऐड कर सकती हैं। तो इन छोटी छोटी चीज़ों से, वेस्ट चीज़ों से हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल एक चीज़ बन के रेडी हो गई है। तो आप इसको घर पे ही बनाएं और अपने कमेंट करके हमें बताएं कि ये आपको आइडिया जो है वो हमारा कैसा लगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो ये आप देख सकते हैं कितना ये जमने के बाद कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी में आ गया है। बढ़िया जैसा हम मार्केट से लेके आते हैं वैसा ही ये बन के रेडी हुआ है और बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा कलर भी इसमें आया है। तो ज़रूर आप इसे ट्राई करके देखिए, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो अगली जो ट्रिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। अगली तो अगली जो ट्रिक है वो है कढ़ाई को साफ़ करने के लिए एक हमने ऐसा सॉल्यूशन बन के बना के रेडी किया है जो काफ़ी ज़्यादा work करता है और आपको बिना मेहनत के, बिना किसी भी कठिनाई के आप अपनी जली हुई कढ़ाई को आराम से साफ़ कर सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए थोड़ा सा हमने डिश जेल लिया है, विम बार है यहाँ पे। तो हमने ज़रा सा ही बनाया है क्योंकि एक कढ़ाई हमें साफ़ करनी है। अगर आपको बर्तन धोने के लिए इसको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा बना के इसको बोतल में स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसमें हम एक चीज़ ऐड करेंगे, वो है कोलगेट। आपको पता है कोलगेट से हम दांत साफ़ करते हैं, क्लीनिंग का ये बहुत ही अच्छा काम करता है। तो यहाँ पे हमने ज़रा सा कोलगेट लिया है और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर सकती हैं।
तो यहाँ पे आपको वाइट वाला कोलगेट ही लेना है और इन दोनों चीज़ों को मिक्स किया इसमें थोड़ा सा हमने डाला है खाने वाला सोडा। खाने वाला सोडा जो है वो भी क्लीनिंग का बहुत ही अच्छा काम करता है। ये तो आप सब लोगों को मालूम है, इसकी बहुत सारी चीज़ें हमने आपके साथ शेयर की हैं। और इन तीनों चीज़ों में हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। आपको अगर ज़्यादा बनाना है तो आप थोड़ा सा सारी चीज़ें ज़्यादा लेके और थोड़ा सा पानी अच्छे से ऐड करके इसको बोतल में स्टोर कर सकती हैं। इन सभी चीज़ों को मिला लिया है और इसको कढ़ाई हमने एक ली है जो कि हमारी जली हुई कढ़ाई है और इसको धोने के लिए हमने यहाँ पे स्क्रबर की जगह यूज़ की हुई एल्यूमिनियम फॉइल ली है। तो इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे क्योंकि थोड़ा सा हमें मिश्रण जो है वो गाढ़ा लग रहा था। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम आपको कढ़ाई इससे, इस सॉल्यूशन से साफ़ करके बताएंगे। आपकी कितनी भी जली हुई कढ़ाई होगी वो भी इससे अच्छे से साफ़ हो जाएगी। तो ये सॉल्यूशन बन के हमारा रेडी हो गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं कढ़ाई जो वो हमारी कितनी गंदी दिख रही है और जली हुई भी है आगे से पीछे से भी। तो इसको हम इसे एल्यूमिनियम फॉइल से अच्छे से आपको साफ़ करके बताएंगे। तो आगे से और पीछे से दोनों से ही ये कढ़ाई साफ़ हो चुकी है। इसको मैं आपको वॉश करके बताऊंगी। तो आशा है आपको ये वीडियो जो है वो हमारा ज़रूर पसंद आया होगा। आप देख सकते हैं कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा साफ़ हो गई है और आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक ये साफ़ हो चुकी है और एक दो बार और इसको साफ़ करेंगे तो ये पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगी। तो दोनों तरफ से आप देख सकते हैं कढ़ाई कितनी अच्छे से साफ़ हो गई है। तो वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.